नमस्कार दोस्तो, कुंडिली टीवी पर आप सब का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कुछ नई और दिल्चस्प जानकारी लेकर आपके सामने आये हैं। जी हाँ, दोस्तो, आज हम बात करेंगे आपके लकी नमबर, आपका लकी दिन, ताकि आप कोई बड़ा करें, तो अपने लकी नमबर और डे के हिसाब से ही करें, ताकि आपको आपके काम में तरक्की मिले। आप सभी अपना मुलांक तो जानते ही होंगे, लेकिन क्या आप अपना भाग्यांक यानि की लकी नमबर जानते हैं, अगर नहीं, तो हमारी ये वीडियो अंत तक जरूर देखें। जन्म तारीख, जन्म मन्त और जन्म साल का पता होना जरूरी है। उधारन के तोर पर अगर किसी विक्ति का जन्म 4 दिसंबर 1993 को हुआ है, तो उसका मुलांक होगा 4 प्लस 12 प्लस 1993 होगा, यानि की 4 प्लस 3 प्लस 4 is equal to 11। तो इसका भाग्यांक को हुआ दो, इसी प्रकार से आप किसी का भी मुलांक जान सकते हैं। तो चलिए अब आगे जानते हैं, एक से लेकर 9 मुलांक वालों के लिए कौन सा दिन वा कौन सी तिथी फल देने वाली अर्थात लकी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं मुलांक एक से, जिन लोगों का भाग्यांक एक होता है, उ आगे है भाग्यांक दो अगर आपका भाग्यांक के दो है तो आपके लिए सुमवार और बुद्वार का दिन शुब रहेंगे और अगर तारीखों की बात करें तो 2, 4, 8, 11, 16, 20, 26, 29 और 31 तारीखों पर आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलने के ज्यादा चांस हैं भाग्यांक तीन वाले लोगों की अगर बात करें तो इनके लिए मंगलवार और शुकरवार दिन भागेशाली रहते हैं और 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20, 21, 24, 27 और 30 तारीखें भी इनके लिए शुब होती हैं अगर आपका भाग्यांक चार है तो बुद्वार और सुमवार आपके है, 16, 20, 22 और 26 और 31 आपके लिए शुब तारीख रहेंगी आगे बात करते हैं भाग्यांक पांच वालों की भाग्यांक पांच वालों के लिए सब्ताहा के तीन दिन बुद्वार, गुरुवार और शनिवार लकी माने जाते हैं साथी इनके लिए 5, 10, 14, 19, 23, 25 और 28 है और 24 इनके लिए फल्दाई होती हैं भाग्यांक साथ वाले लोगों के लिए 7, 14, 16, 25 और 26 शुब तारीख हैं और इनके लिए जुलाई, जनवरी, मार्च और मई शुब महीने वबुद्वार, गुरुवार और शनिवार शुब रहते हैं आगे है भाग्यांक 8 इस भाग भाग्यांच वाले जातकों के लिए जनवरी, अगस्त, फरवरी और अप्रेल महीना शुब फल्दाई होता है साथी इनके लिए 4, 8, 16, 17 वा 26 तारीख हैं शुब होती हैं अगले नमबर पर भाग्यांक 9 जिन लोगों का भाग्यांक 9 होता है ऐसे लोगों का लक, मंगलवार और शुकरवार को बुलंदी पर होता है इनके लिए 9, 15, 18 और 27 तारीख हैं शुब रहती हैं तो बस अपने भाग्यांके के अनुसार ही आप किसी विशेस काम को करने के लिए दिन का चुनाव करें इसी अनुरूप कारे करें हम उम्मीद करते हैं कि आपको सफलता अवश्य मिलेगी